हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में मैं जो कंटेंट दिखाने वाला हूं उसे देखकर आपको बहुत खुशी मिलने वाली है। नाइपर ने अपनी साइट पर एक पब्लिक नोटिस निकाला है 19 जुलाई को। जब आप इस नोटिस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको ये नोटिस मिलेगा। ये नोटिस है रिगार्डिंग क्वालिफाइंग degree status पर। तो बहुत सारे स्टूडेंट के पास फाइनल ईयर सर्टिफिकेट नहीं था, फाइनल ईयर की डिग्री नहीं थी और कुछ स्टूडेंट काफ़ी टेंशन में थे क्योंकि जब वो नाइपर का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म अपडेट कर रहे थे तो उसमें उनसे बहुत मिस्टेक हो गई थी। किसी के पास पूरी मार्कशीट थी लेकिन उसका स्टेटस अपीयरिंग अपीयर्ड रह गया था और किसी ने कंप्लीटेड लिखा था लेकिन उसके पास फाइनल ईयर की मार्कशीट नहीं थी। तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट के साथ during form filling, application form filling ये प्रॉब्लम हुई थी। लेकिन इस सभी प्रॉब्लम को नाइपर के इस नोटिस ने सॉल्व कर दिया है। तो जब आप ये नोटिस पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा है कि उनको नाइपर को काफ़ी ईमेल रिसीव हुई रिगार्डिंग कि बहुत सारे स्टूडेंट का फाइनल क्वालिफाइंग डिग्री सर्टिफिकेट उन्हें नहीं मिला है। तो नाइपर ने क्या लिखा है? नाइपर ने लिखा है कि जो स्टूडेंट जी पैट क्लियर है और जो नाइपर का एग्ज़ाम क्लियर करेंगे वो सभी के सभी स्टूडेंट नाइपर की काउंसलिंग अटेंड कर सकते हैं। तो है ना ये गुड न्यूज़। तो वो सभी स्टूडेंट जिनके पास फाइनल ईयर की मार्कशीट नहीं है वो सभी के सभी स्टूडेंट नाइपर की काउंसलिंग अटेंड कर सकते हैं। That's a great news. Okay, तो लेकिन यहाँ पर जब आप नीचे का पैराग्राफ मिले पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा, इन्होंने कहा है जैसे आपकी अगर सिलेक्शन हो जाती है, फॉर एग्जांपल आपके पास एट सेमेस्टर की मार्कशीट नहीं है, लेकिन अगर आपकी ये सिलेक्शन कर लेते हैं तो आपको ये एक टाइम पीरियड देंगे और उस टाइम पीरियड में कहेंगे कि आपको अपनी फाइनल मार्कशीट सबमिट करनी होगी। तब तक ये आपकी एडमिशन को प्रोविजनल एडमिशन काउंट करेंगे। तो मान लीजिए जैसे आपकी नाइपर में सिलेक्शन हो जाती है, आपको सीट भी मिल जाती है और आपके पास फाइनल ईयर की डिग्री या मार्कशीट नहीं है, तो नाइपर आपको कहेगा कि 30 अगस्त तक आप हमें अपनी फाइनल मार्कशीट दे दीजिए। तो अगर आप 30 अगस्त से पहले दे देते हैं तो आपकी जो एडमिशन है उसको काउंट किया जाएगा। अगर आप नहीं सबमिट कर पाते हैं तो आपकी एडमिशन को नाइपर रिजेक्ट कर देगा। तो ये जो डेट फिक्स है कि किस डेट तक नाइपर अलाउ करेगा ये अभी डिसाइड नहीं किया है। अभी बस उन्होंने यही नोटिस निकाला है जिस पे उन्होंने कहा है कि आपकी हम प्रोविजनल एडमिशन करेंगे अगर आप सिलेक्ट हो जाते हो, और उस प्रोविजनल एडमिशन के बाद आपको एक टाइम दिया जाएगा और विद इन that time आपको अपने सर्टिफिकेट सबमिट करने होंगे।
तो फ़िलहाल के लिए ये एक अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि मैं जानता हूँ बहुत सारे स्टूडेंट की during online application form filling बहुत सारी मिस्टेक हुई थी, तो वो सारी की सारी मिस्टेक को अब हम नज़रअंदाज कर सकते हैं, मतलब वो मिस्टेक अब काउंट नहीं होगी। जो भी स्टूडेंट नाइपर का एग्ज़ाम क्लियर करेगा वो एलिजिबल है नाइपर की काउंसलिंग अटेंड करने के लिए। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, और ऑफ कोर्स आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में कुछ ना कुछ कमेंट कीजिए। So thank you for watching this video.